योगर जिले में को वैक्सिन के पहले डोस की कमी साफ नजर आ रही है जिले में लोग रेजिस्ट्रेशन तो करा चुके हैं लेकिन वैक्सिनेशन केंदर से उन्हें बेरंग लोटना पड़ रहा है वहीं वैक्सिनेशन सेंटर में मौझूद लोगों ने बताया कि पहली डोस 21 तारिक के बाद उपलब्ध कराई जाएगी बिना कीका लिए लोटने वाले लोगों में अधिकतर लोग 30 से जादा उम्र वाले हैं वहीं साच से उपर के लोग भी पहली डोस से बंचित रह गए हैं ऐसे में कहीं ऐसा ना हो कि तीसरी लहर के खिलाफ लडाई में जिला कमजोर पड़ जाए यह बोले हैं कि दस आदमी होगा तर देंगे हैं दस आदमी होने के बाद निकलेगा फाइल ना